कि अब देखे जा मैं एज़ा कॉमेडिन ने की बात करना चाहता हूं कि हम लोग जहां भी प्रोग्राम करना जाते हैं हिंदू-मुस्लिम सीके साही पुझे सब लोग बहुत प्यार करते हैं और सब लोगों के लिए मैं दुआ करता हूं कि सब लोग खूश रहें कि मेरा तो ही मानना है कि हसता हुआ आदमी का एक ही धर्म होता हूँ है ता इंसानियत तो जाती धर्म जो है वह आप ना करें इससे क्या होता है कि दुनिया का बहुत बाद में नुक्सान होता पहले आप अपना नुक्सान कर रहे हो आप अपने आपको कहीं न कहीं हट कर रहे हो तो मै इस फिल्म को ज़रूर देखिए, हो सकता है कि ये फिल्म आपको आपके लिए लाबदायक हो, आपको इंस्पायर करें. सिर्फ कॉमिक तो आप पर जाती बात है, विए कमेंट करना चाहेंगे, कमेंट मतलब नहीं एक संदेश देना चाहेंगे? देखिए, हमारे फिल्म इस्टी में कास्ट जो है वो एक ही चीज़ के लिए मानी जाती है, वो है स्टार कास्ट. तो मैं समझता हूँ, और दुरदोशन पर दुरदोशन पर एक ही कास्ट होती है, वो तिर्टेली कास्ट. तो बस इसी कास्ट को हम लोग मानते हैं, आप भी इस कास्ट, इसी कास्ट को मानिए, और हर किसी का सम्मान कीज़े, प्यार कीज़े, क्योंकि किसी को खुल की हसाना इससे बड़ी अबादत नहीं, और किसी के दिल को दुखाना, ये हमारी आदत नहीं. है तो नवरातीच में मेरे पूप सरे प्रोग्राम हैं मजे महतरानी की कुछ से बहुत सरे ओफर आ रहे हैं शोस के देश्विदेश से आँवर अवब सब मुझे जा रहा हूं और मैं बड़ा अन्यवाद करता हूं देयलू महतरानी का कि जिसके वज़े से जिनकी आशिरवास है मुझे अपने काम में उनकी करपा से बड़ा काम भी मिल रहा है और मुझे आगे बढ़ने की रहा पी मिल रही है हाँ दो फिल्में तो मार्केट में एक मनी बैग गैरंटी और एक भाउनाव को समझो तो गिनीज बगाव मिल जुका है आप जानती है और तीसरी फिल्म के लिए मैं अभी लगा हूं कोई अच्छी फिल्म लेकर आओंगा जिसमें सारे हमारे दर्शक क्योंकि दर्शक मेरे लिए भागवान की तरह होते हैं प क्या कानी कहानी पे रखी है अपर इक यह पी पेगराउन पर खी हमने लेकिन हर गाउं में यह कानी आज तो चल रही है कि सारे लोग जो कॉलेज की लाइफ से ही जए अलग अलग गरूप में बढ़ते जा रहे हैं उस से प्रेज्वत हो के अमने इस काहनी को सुना हूं इस क सब्सक्राइब जारी है हर पॉलिटिकल पार्टी और किस तरह से डिवाइट किया जा जा इसको उससे प्रेजित हो कर में इसको मतलब इस तरह को लिखा गए जितने जरा याद हो जी यह इनों इनकी कहानी है और काफी टाइम से अमने इस पर वर्काउट टरह थे जो हमारे समा हम साथ में मैठ खेलते कूँते हैं कालेज मेरतें उसके बाद में जो है अलग-अलग बढ़े होते ही सब जो है अलग-टोथ होते हैं और इडिवाइट उन्डूल जो चल रहा है तो इसलिए स्था अच्छ लूपिक पर कुछ करना चाहिए को क्ला-कारों के बारे में इसमे सियाजी सिंदे हैं मनोर दोनी ने हैं को सव दे लग जानते हैं काफी अछा रोल किन अजया और अजया आपर क्लास ऑपर काइट ईपर को बिलाउग उनके साहितले के अपे अखले स्वर्मा हैं कोछक प्रियम की एतरा हृझा और कज इ risky है 앞काफी फिल्म और कर भी रहें ढूर्ट किया हूई लोकेश त्रीवारी है काफी फिल्म heया कियने काफी फिल्मेивать कांड टिरिक्तर नि को लोगों को भी शुब एक वाय जो जब आइट्म गाना है जो नहीं से बिल्गाइब काफी अच्छा है उनकी आवास को सारी दुनिया गांती है और सुफिया नहीं तब शाहिए बहुत अच्छा है उसके बाद एक आइटम गाना है एक गाना जो जो नोंने जमीन से मिट्टी स बिल्कुल जुड़ा हुआ है और गुविरी आदर जीनिक है वो बोच्पुरी टाइप में लोग ने रखा है बोच्पुरी लैंगुज में कि समाजवाद के नाम पे किस तरीके का खेल खेला जा रहा है यह भी आपको है और कली जेपीजे का जन्म दिन था उसके चार लाग रिस्वत लेते हुए पकड़ा गया क्या कहना चाहेंगे किस प्रकार का समाजवाद और किस प्रकार का संदेश दिखिए मैं मैं बात दोंको क कि साव झाल पूरी को साथ में भैड कर एक एक स्वर्व समाज के लिए एक प्लैट-फार्म पे सब को लाखा हम कोशिश करें कि किसी पॉलिटिकल एजड़ नहीं हो समाजवाद मतलब कोई पॉलिटिकल लेजेंडा नहीं हो जिस तरह से हमारी गंगा जमने संस्कृती थी कि एक ही चौपाल पर सभी लोग जो है पैट कर चाय किया करते थे चाय की तुसके लिया करते थे नाने करते थे वहीं पर जो है मिल्जूल करहा करते थे वह जो चीज थी कि आई हस्ते थे खोटी चलिए आ अब चाहे वह तो किसी भी पर्टी का से कोई लेना रहा नहीं है हम चाह रहे हैं तो उसके समाज की इस्थ करेगा उसको जले लगाए गागा कि यह संब्लों कोई मझग मजभ मजभ नहीं सखाता हा आपस में बहर रखोना तो कोई भी धर म यह दुर्त आफ उसको खून कीजएगा और खून को बढ़ा वादे कि जाती वाद से सिर्फ खून ही होगा और वह खून अगर हम अगर सारे लुग सोचे हैं कि एक हिंदूस्तानी का फून ओऊ इंडियन का फून फून आ इंडियन का घर जला तो शायद हमगे सोचने पर मज पर दोड़े हैं और मैं चाहूंगा कि सब लोग इसको देखें और कोशिश करें कि यह वंतलब मेरा मेसेज रहा कि सब लोग जो है आपस में अपने परोसियों की यह जिसके साथ में पड़े लिखें हैं और उससे हम कभी किसी का धर्म नहीं पूछते कि कौन किसके कौन सी जा सबसे पहले तो मैं पूरी जातिवाद की यूनिट को बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूं सारे लोगों की पूरी मेहनत और लगन के साथ इतनी शांदार मुवी जिसको आप लोगों ने अभी देखा भी और अच्छा लग रहा है कि यह मेरा पहला प्रोजेक्ट है और पहले प्रोजेक्ट में जिस तरीके की सफलता मिली में बहुत खुश्मस है बात करें सारे जातिवाद का तो किस पकार का यह सबजेक्ट है और क्या क्याना चाहेंग आज जो समाज गर्त में जाता जा रहा है लोग एक दूसरे से नफरत करने लगे हैं एक दूसरे को समझना भूल गया है तो ये जातिवात फिल्म समाज को एक संदेश देता है कि हम सब को मिल के जैसा कि पहले हम सब एक दूसरे से मिल जुलके चाहे वो किसी भी जात बिरादरी का हो सारे लोग एक दूसरे के साथ मिलके रहते थे बात चित करते थे एक दूसरे के हाँ जाना आना खाना पीना था आज वो धीरे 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 खतम होता जा रहा है तो इस फिल्म के माध्यम से एक मैसेज है समाज को संदेश है समाज को कि अगर इसी तरीके से हम लोग जात पात के नाम पे बिढ़ते रहे तो हमारा देश फिर से गुलामी की और चला जाएगा और अगर हम लोग इंसानियत बनाए रखे तो हमारा देश फिर से सोने की चड़िया बन सकता है बिल्कुल बिल्कुल उन्हीं लोगों की प्रणा है कि इस टाइटिल को हम लोगों ने चुना और आसान सा शब्द है जो आम जंता के समझ में आसानी से आ जाता है समाजवाद उस पर क्या कहना चाहिए नहीं यह तो एक जनरल सा शब्द है समाजवाद की बात करें तो हर मुलाइम सिंग्ग हो या बाकी कोई भी पार्टियां हो आज समाजवाद तो सारी लोग चाहते हैं कि समाजवाद कि समाजवाद जनरल शब्द है किसी व्यक्ति विशेश का नाम कि लेना उच्ट नहीं है अरक्षण तो देखे हमारे हिसाब से ठीक नहीं है अरक्षण के लायक जो भी व्यक्ति हो इसको आरक्षण मिलना चाहिए वो किसी भी जातिका हो किसी भी बिरादरी का हूँ आरक्षण हमारे की हिसाब से अच्छी बात नहीं है चलते चलते हमारे दर्खशों को से क्या निवेद लोगा पिल्टी करना चाहेंगे हम सभी दर्खशों यह फिल्म सोरा अक्टूबर को रिलीज हो रही है पूरे भारत में एक साथ और हम अपने सभी दर्खशों को से यही कहना चाहेंगे कि अपने सभी परिवार के सद्षों के साथ मित्रों के साथ इस फिल्म को देखने जाए और इस फिल्म से जो उनको संदेश मिले समाज में इसको बाते ताकि हमारा देश फिर से सोने की च्ड़ईआं बन सके चलते चलते आपका नाम और इस फिल्म में आपका क्या रूल का और रूल की बात करें तो एक छोटा सा सीम का मुख्यमंतरी का रूल एक दो शौट है हमारा हमारे डारेक्टर साहब ने बड़ा प्रिसराइज किया कि नहीं सर सुभाज घई की तरह आप भी एक बार चेहरा दिखाईए अपना तो एक छोटा सा रूल हमारा है मुख्यमंतरी का है